हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम समझते हैं कार्बोक्सिलिक अम्ल को बनाने की विधियाँ। दोस्तों कल हमने इंट्रोडक्शन देखा था जिसमें नाम पद्धति और कार्बोक्सिलिक अम्ल क्या होता है इसके बारे में बता दिया था, तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां पर आप क्लिक करके इसको देख सकते हैं। आज हम पढ़ते हैं कार्बोक्सिलिक अम्ल को बनाते कैसे हैं। तो इसके अंदर हम अभिक्रिया या इनकी विधियों के बारे में समझेंगे, तो वीडियो को एंड तक देखना। चलिए अपन स्टार्ट करते हैं। दोस्तों क्या होता है कार्बोक्सिलिक अम्ल? कार्बोक्सिलिक अम्ल होता है, इसका सामान्य फॉर्मूला होता है R C double O H, ठीक है, यानी कि हमको इसको बनाना है C double O H, okay. R का मतलब होता है कार्बन श्रृंखला। बनाने की विधियों में सबसे पहली जो विधि है या अभिक्रिया है उसका नाम है प्राथमिक अल्कोहल व एल्डिहाइड से। दोस्तों इस रिएक्शन को हमने बहुत बार पढ़ रखा है, जिसमें हमने अल्कोहल का जब हम रासायनिक अभिक्रिया पढ़ रहे थे तब भी इस रिएक्शन को पढ़ा था, जब हम एल्डिहाइड का निर्माण कर रहे थे तब भी इस रिएक्शन को पढ़ा था। तो आपने ये रिएक्शन बहुत बार पढ़ रखी है, तो उसमें कोई कहने की बात ही नहीं है। तो इसमें क्या करेंगे, प्राथमिक मतलब वन डिग्री अल्कोहल लेंगे व एल्डिहाइड लेंगे, इसका हम ऑक्सीकरण करवाएंगे। और ये दोस्तों ऑक्सीकरण होता है किसी ऑक्सीकारक की उपस्थिति में, ठीक है, समझिए ध्यान से। जैसे हमारे पास में प्राथमिक अल्कोहल लेते हैं, प्राथमिक अल्कोहल का मतलब होता है कि OH समूह जिस भी कार्बन से कनेक्ट है वो कार्बन एक कार्बन से कनेक्ट हो, तो इसको बोलते हैं दोस्तों प्राथमिक अल्कोहल या वन डिग्री अल्कोहल, ठीक है। इसका हम करते हैं ऑक्सीकरण और इसके साथ में हम एल्डिहाइड भी ले लेते हैं। एल्डिहाइड क्या होता है, तो सी एच ओ, ये होता है एल्डिहाइड। आर मतलब कार्बन श्रृंखला, इसमें आप कार्बन जोड़ सकते हो, और सी एच ओ समूह होता है एल्डिहाइड के लिए, तो ये है आपका एल्डिहाइड। इसका भी ऑक्सीकरण करेंगे हम लोग, दोनों को साथ साथ में कर लेते हैं ताकि क्लियर हो जाए। दोस्तों जब हम वन डिग्री अल्कोहल का ऑक्सीकरण करते हैं तो यदि हम लोग ऑक्सीकारक की उपस्थिति में करेंगे तो इसमें दो तरह के ऑक्सीकारक आते हैं। आपके सामने यहाँ पर लिखे हुए ये जो होता है ये वाला, इसको बोलते हैं दोस्तों प्रबल ऑक्सीकारक। क्या बोलते हैं इसको? प्रबल ऑक्सीकारक। और ये है दुर्बल ऑक्सीकारक या मृदु ऑक्सीकारक। ये कैसा है? दुर्बल ऑक्सीकारक। अब दोस्तों यदि हम लोग अल्कोहल में दुर्बल ऑक्सीकारक लेते हैं तो बीच में बनता है एल्डिहाइड। तो हम एल्डिहाइड को नहीं बनाना चाहते, हम किसको बनाना चाहते हैं, कार्बोक्सिलिक अम्ल को बनाना चाहते हैं। तो सिंपल इसके लिए ध्यान रखना, केवल इसके लिए बात करेंगे। अल्कोहल होता है उसके लिए हम क्या करेंगे, प्रबल ऑक्सीकारक का यूज करेंगे। तो प्रबल ऑक्सीकारक क्या होता है, तो प्रबल ऑक्सीकारक या तो आप पोटेशियम परमैंगनेट ले सकते हो, अम्लीय H प्लस मतलब अम्लीय या क्षारीय माध्यम में, OH माइनस मतलब क्षारीय माध्यम में, या फिर आप ले सकते हो पोटेशियम डाइक्रोमेट जो कि वो भी अम्लीय या फिर क्षारीय माध्यम है। तो दोनों में से कोई भी ले सकते हो। मैं केवल यहाँ पर लिख रहा हूँ प्रबल ऑक्सीकारक। तो प्रबल ऑक्सीकारक की जगह पर आप लोग दोनों ऊपर लिखे हैं उसमें से कोई भी ले सकते हो, ठीक है। इसका हम करवाएंगे ऑक्सीकरण, ऑक्सीजन जोड़ेंगे। कुछ नहीं करना है। अल्कोहल में ये जो आपको H2 दिख रहा है, कार्बन के साथ में दो हाइड्रोजन दिख रहे हैं, इसको बाहर निकाल देना है और ऑक्सीजन जोड़ देना है। मतलब आर सी, एक ऑक्सीजन हमने जोड़ा ये वाला, और बाकी OH तो है पहले से OH, क्या बन गया, कार्बोक्सिलिक अम्ल। अब इसको तो बताया नहीं, तो देखो इसको क्या करना है, इसका भी ऑक्सीकरण करना है आप लोगों को, ऑक्सीकरण करना है आपको। कोई भी आप ले सकते हो ऑक्सीकारक, इसमें प्रबल लो तो भी और दुर्बल लो तो भी, इसमें केवल आपका बनेगा कार्बोक्सिलिक एसिड। कैसे बनेगा, कुछ नहीं करना है, आर सी एच ओ है, इसमें एक ऑक्सीजन और जोड़ देना है, R C double O H बन जाएगा यहाँ पर। तो केवल इसका ऑक्सीकरण करना है, चाहे आप इस दुर्बल, दुर्बल लो तो भी कार्बोक्सिलिक अम्ल बनेगा, प्रबल लो तो भी कार्बोक्सिलिक अम्ल बनेगा। लेकिन इसमें क्या है, दुर्बल लेंगे तो बीच में एल्डिहाइड बनेगा, कार्बोक्सिलिक अम्ल बाद में बनेगा, ठीक है। तो आप सीधा इसके लिए प्रबल ऑक्सीकारक लोगे, सीधा मिल जाएगा कार्बोक्सिलिक एसिड। डेफिनेशन को पढ़िए, अल्कोहल व एल्डिहाइड का ऑक्सीकरण ऑक्सीकारक की उपस्थिति में कराने पर संगत कार्बोक्सिलिक अम्ल बनता है। यदि आप लोग अल्कोहल लेते हो तो प्रबल ऑक्सीकारक का यूज़ करना है तो डायरेक्ट बन जाएगा कार्बोक्सिलिक अम्ल। जब आप एल्डिहाइड का ऑक्सीकरण करोगे तो दोनों में से कोई भी ले सकते हो, सीधा बनेगा आपका कार्बोक्सिलिक अम्ल। इसके अंदर आपको कुछ नहीं करना, इस दो हाइड्रोजन को बाहर निकाल देना, ऑक्सीजन जोड़ देना है। इसमें कोई बाहर नहीं निकालना, इसमें केवल ऑक्सीजन जोड़ देना है। ओके, तो क्या बन जाएगा R C double O H, इसको बोलते हैं कार्बोक्सिलिक अम्ल। नेक्स्ट अभिक्रिया समझते हैं, स्क्रीनशॉट ले लीजिए दोस्तों। नेक्स्ट अभिक्रिया हो जाएगी एल्किन बेंजीनों से और सेकंड है ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक से, मतलब थर्ड अभिक्रिया। यहाँ पर क्या होता है, एल्किल बेंजीनों से, इसको एरिन से बोल सकते हैं हम, बेंजीन को एरिन बोलते हैं। जैसे हम इसका एग्जांपल लेता हूँ मैं, बेंजीन, एल्किल का मतलब होता है कार्बन श्रृंखला, बेंजीन का मतलब बेंजीन होता है। तो बेंजीन होता है, इसके ऊपर हम क्या करेंगे, एल्किल जोड़ देंगे, तो ये बन जाएगा आपका एल्किल बेंजीन। क्या बन जाएगा, एल्किल बेंजीन। तो इसका एग्जाम्पल मैं लेता हूँ टोलुइन। इसका एग्जाम्पल क्या है, टोलुइन, बेंजीन के ऊपर सी एच थ्री एल्किल समूह।
इसका नाम हो जाएगा टोलुइन। इसका हम क्या करेंगे दोस्तों, या तो हम ऑक्सीकरण करेंगे क्रोमिक अम्ल की उपस्थिति में, या फिर क्षारीय हम के एम एन ओ फोर होगा इसकी उपस्थिति में रिएक्शन करवाते हैं और मतलब ऑक्सीकरण करवाते हैं। तो यहाँ पर हम करवाएंगे इसका ऑक्सीकरण दोस्तों क्षारीय के एम एन ओ फोर की उपस्थिति में। के एम एन ओ फोर लेंगे क्षारीय माध्यम में और इसका करवाएंगे ऑक्सीकरण, ठीक है। तो ऑक्सीकरण के लिए हम क्या लिखते हैं, ओ नवजात और थोड़ा हीट डेल्टा हीट करेंगे इसमें। दोस्तों इसमें क्या करना है समझिए ध्यान से। यहाँ से आपको ये तीनों के तीनों हाइड्रोजन को बाहर निकाल देने और ऑक्सीजन और पोटेशियम जोड़ करके यहाँ पर दोस्तों एक बीच में लवण बनता है, मतलब एक कहें तो बीच में एक लवण बनता है, क्या होगा तो सी डबल ओ के, ठीक है, ये बनेगा। इसको हम बोलेंगे पोटेशियम बेंजोएट। अब इस लवण का हम अम्लीय जल अपघटन करवाएंगे। अम्लीय जल अपघटन का मतलब क्या होता है कि एच ओ एच और इसका हम H प्लस के ऊपर से जल अपघटन करेंगे। एच ओ एच क्या लिखा है तो ये एच टू ओ है, ठीक है, एच टू को मैं ऐसे लिख दिया। अब क्या करना है, यहाँ से बंद तोड़ना है, ये प्लस होगा ये माइनस होगा, यहाँ से बंद तोड़ना आपको, ये प्लस होगा ये माइनस होगा। H प्लस होता है वो ऑक्सीजन के साथ जुड़ेगा, OH होता है वो पोटेशियम के साथ जुड़ेगा। तो पोटेशियम आपका हाइड्रोक्साइड बाहर निकल जाएगा और H प्लस इसके साथ जुड़ करके अम्ल बनाएगा। क्या बनेगा तो बेंजीन के ऊपर अब आ जाएगा सीधा आपका सी डबल ओ एच, कुछ नहीं है, सी डबल ओ और एच के ओ एच बाहर निकल जाएगा और ये हमको क्या मिल गया, बेंजोइक अम्ल। क्लियर है यहाँ तक समझ में आया? कुछ नहीं किया हम लोगों ने, हमने जो कहा है उसने वही लिया है। एल्किल बेंजीन लिया है, इसका हमने या तो क्रोमिक अम्ल या फिर क्षारीय के एम एन ओ फोर, तो क्षारीय हमने के एम एन ओ फोर लिया, इसका ऑक्सीकरण करवाया, थोड़ा, अ, डेल्टा हीट किया, गर्म किया, तो इसमें से हाइड्रोजन बाहर निकल जाएंगे और बीच में एक लवण बन जाएगा जिसमें क्या होता है पोटेशियम बेंजोएट। फिर इसका अम्लीय जल अपघटन करवाएंगे तो आपका मिल जाएगा बेंजोइक अम्ल, कार्बोक्सिलिक अम्ल, एरोमेटिक मिलेगा थोड़ा अम्ल हमको, ठीक है, इसको एरोमेटिक अम्ल बोलेंगे। डेफिनेशन पढ़िए, वन डिग्री या टू डिग्री एल्किल बेंजीन का ऑक्सीकरण, मतलब बेंजीन के ऊपर यदि कार्बन जुड़ा है, उस कार्बन से कोई कार्बन नहीं कनेक्ट है तो उसको बोलते हैं वन डिग्री। अगर इस कार्बन से दो कार्बन कनेक्ट होते हैं तो टू डिग्री बोलते हैं, ठीक है।
इसका ऑक्सीकरण क्रोमिल अम्ल या फिर क्षारीय KMnO4 द्वारा कराने पर एरोमेटिक अम्ल बनता है, तो ये एरोमेटिक अम्ल बनता है। नोट बात दोस्तों ये है कि थ्री डिग्री एल्किल बेंजीन ऑक्सीकृत नहीं होते। इसका कहने का मतलब बेंजीन से जुड़ा हुआ कार्बन है, वो कार्बन तीन कार्बन से अगर कनेक्ट है तो फिर इसका हम लोग क्या नहीं करवा सकते, ऑक्सीकरण। ऐसा क्यों? क्योंकि ऑक्सीकरण करने के लिए एक बात का ध्यान रखना जरूरी है कि हाइड्रोजन या तो बाहर निकलना चाहिए या फिर ऑक्सीजन जुड़ना चाहिए। लेकिन यहाँ पर हाइड्रोजन है तीन, तो हाइड्रोजन बाहर निकल रहे तो आराम से ऑक्सीकरण हो रहा है। परंतु यदि इस कार्बन से तीन हाइड्रोजन की जगह पर तीन कार्बन जुड़े होंगे तो फिर क्या होगा, कोई हाइड्रोजन तो है नहीं, केवल कार्बन ही है, तो वो बाहर नहीं निकल पाएंगे हाइड्रोजन और ऑक्सीजन जुड़ नहीं पाएगा। आ रही बात समझ मेरी? तो ये दिक्कत है। अब आगे समझिए थर्ड अभिक्रिया ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक से। ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक क्या होता है? तो दोस्तों ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक होता है आर एम जी एक्स। मैं इसको थोड़ा रेड में लिख रहा हूँ, इसको बोलते हैं ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक। इसमें दो तीन बातें हैं। एक तो आर और एम जी के मध्य बंध का विदलन होगा, जिसमें एम जी पार्श्व पॉजिटिव होगा और आर पार्श्व नेगेटिव होगा। अब क्या करना है उसको आगे देखिए। ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक होता है, इसकी अभिक्रिया हम शुष्क बर्फ सी ओ टू से करवाते हैं। शुष्क बर्फ सी ओ टू कार्बन डाइऑक्साइड से करवाते हैं। तो इसकी रिएक्शन हम लोग सी ओ टू से करवाते हैं। सी ओ टू को मैं ऐसे लिख रहा हूँ, O double bond C double bond O, ये होता है सी ओ टू। इसमें क्या होगा, विषमांश विदलन होगा। इस ऑक्सीजन के ऊपर आ जाएगा पार्श्व नेगेटिव और कार्बन पर आ जाएगा पार्श्व पॉजिटिव। ठीक है, तो ये जो बंध होता है विषमांश विकर्ण होगा तो ऑक्सीजन पर आएगा, तो इस पर पार्श्व नेगेटिव, इस पर पार्श्व पॉजिटिव। कुछ नहीं करना है, विपरीत चिन्हों को जोड़ दो आपस में। एम जी होता है वो कनेक्ट हो जाएगा आपका ऑक्सीजन से और आर होता है वो कनेक्ट हो जाएगा कार्बन से। बीच में दोस्तों यहाँ पर एक लवण बनता है, इसमें भी मध्यवर्ती। ये अभिक्रिया शुष्क ईथर की उपस्थिति होती है, इसको लिख देते हैं साथ में, शुष्क तीथर ईथर। यहाँ पर सी सिंगल बॉन्ड ओ और डबल बॉन्ड ओ, इसको ऐसे लिख रहा हूँ, देखिए सी सिंगल बॉन्ड, अब तो एक बॉन्ड टूट गया तो सी सिंगल बॉन्ड ओ और डबल बॉन्ड ओ, तो C single bond O double bond O, okay, इसको ऐसे लिख दिया। सिंगल बॉन्ड वाले पर नेगेटिव चार्ज है, उस पर कौन आकर जुड़ने वाला है आपका एम जी एक्स, तो इस पर आके जुड़ने वाला है एम जी एक्स। और कार्बन से कौन जुड़ने वाला है, आर, तो कार्बन से जुड़ने वाला है आर। ठीक है, क्लियर है। तो ये बीच में अपना लवण बनता है, क्या बनता है, लवण।
अब इसका हम लोग आगे अम्लीय जल अपघटन करवाते हैं, जैसे यहाँ पर करवाए वैसे। इसका हम लोग अम्लीय जल अपघटन करवाएंगे एच टू ओ का, ठीक है। अम्ल की उपस्थिति में हम लोग जल अपघटन करवाएंगे ओ एच। क्या होता है देखते जाइए आप लोग। यहाँ पर बंध टूटेगा, इस पर प्लस चिन्ह है, इस पर माइनस चिन्ह है। इसमें ऑक्सीजन पर नेगेटिव है और Mg पर पॉजिटिव है, तो ऑक्सीजन पर नेगेटिव है, इस पर पॉजिटिव है, यानी कि यहाँ से बंध टूटेगा। कुछ नहीं करना आप लोगों को। यहाँ पर भाई साहब जो H होता है इसको जोड़ देना है ऑक्सीजन के साथ में, OH होता है इसको जोड़ देना है Mg के साथ में। क्या बनेगा, R C double bond O, R C double bond O, O और H, O और H plus M G X O H, M G X और ओ एच। ये क्या बना आपका कार्बोक्सिलिक एसिड अम्ल। तो ये आपको ब, आपका बना कार्बोक्सिलिक एसिड, ठीक है। तो यहाँ पर सी डबल एच आ गया आपका, आर सी डबल एच, ठीक है। इसको खोल के ऐसे लिखेंगे तो आपने समझ लिया ये आपका ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक है, ये कार्बन डाइऑक्साइड है, ठीक है, शुष्क बर्फ। एक बार इसकी डेफिनेशन को पढ़िए। ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक की क्रिया शुष्क बर्फ सी ओ टू से करवाई हमने, ठीक है। ये ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक की क्रिया शुष्क बर्फ सी ओ टू से करवाई। कराने पर पहले लवण बनता है, बीच में लवण बना, इसका जलीय हम अपघटन करेंगे अम्ल की उपस्थिति में, तो फिर क्या बन जाएगा, लास्ट एंड फाइनल कार्बोक्सिलिक अम्ल बनता है, अम्ल बनता है लास्ट। ओके, स्क्रीनशॉट ले लीजिए दोस्तों। फोर्थ रिएक्शन है नाइट्राइल और एमाइड से। नाइट्राइल और एमाइड से हम लोग कार्बोक्सिलिक अम्ल बनाते हैं। क्या होता है देखिए, पहले आप लोग समझिए नाइट्राइल क्या होता है। नाइट्राइल का मतलब होता है साइनाइड, साइनाइड मतलब सी एन, तो कार्बन और नाइट्रोजन आपस में जुड़े होते हैं साइनाइड, ठीक है, ये होता है साइनाइड, इसको बोलते हैं नाइट्राइल। एल्केन नाइट्राइल क्या होता है, तो उसके कार्बन के साथ में कोई भी कार्बन श्रृंखला जुड़ी हो, इसको बोलते हैं एल्केन नाइट्राइल। इसका हम लोग क्या करते हैं, जल अपघटन करते हैं अम्ल या फिर क्षार की उपस्थिति में। तो अम्ल के लिए H प्लस लिखते हैं या क्षार के लिए हम लिखते हैं ओ एच माइनस, और इसका जल अपघटन करेंगे एच टू ओ। क्या होता है यहाँ पर एल्केन नाइट्राइल में कार्बन और नाइट्रोजन के मध्य दो बंध टूटते हैं। कितने बंध टूटते हैं, दो बंध। तो दो बंध टूटने से कार्बन के भी दो वैलेंसी फ्री हो जाती है और नाइट्रोजन की भी दो वैलेंसी फ्री हो जाती है। मैं आपको आइडिया बताता हूँ। इन दोनों नाइट हाइड्रोजन होता है, इसको नाइट्रोजन के साथ में जोड़ दो, ठीक है, बाकी बचा ऑक्सीजन। ये ऑक्सीजन कार्बन के साथ में, इस कार्बन के साथ में डबल बॉन्ड से जुड़ जाएगा और बीच में एक चीज़ बनेगी यहाँ पर आर सी सिंगल बॉन्ड अब तो हो जाएगा, और एन, एन के साथ में दो हाइड्रोजन जोड़े तो एन एच टू बन गया, और कार्बन के साथ में ऑक्सीजन जोड़ना है जो कि डबल बॉन्ड के साथ में। दोस्तों ये बहुत अच्छी चीज़ है जो हमको चाहिए थी ना, अभी ऊपर लिखी है उसी का नाम है एमाइड, तो इसको बोलते हैं amide. R C double bond O N H two, इसको क्या बोलते हैं, एमाइड। और इसका हम लोग आगे देखेंगे रिएक्शन भी, तो ध्यान रखना इसको बोलते हैं एमाइड। फिर इस एमाइड का आगे जल अपघटन करते हैं। आगे जल अपघटन करेंगे, एच ओ एच जल को मैं ऐसे लिख रहा हूँ, थोड़ा इसको गर्म करेंगे हम लोग तो इसके लिए डेल्टा लिख रहा हूँ। बाकी यहाँ पर अम्ल हो सकता है या फिर क्षार हो सकता है। दोस्तों अब क्या करना है, कार्बन और ऑक्सीजन, कार्बन और नाइट्रोजन होता है, इनके मध्य बंध टूटेगा, जिसमें से ये सिंगल बॉन्ड होगा वो नाइट्रोजन पर शिफ्ट हो जाएगा। ऐसा क्यों? क्योंकि नाइट्रोजन की विद्युत धारा ज़्यादा होती है। तो इस पर आ जाएगा माइनस, इस पर आ जाएगा प्लस कार्बन के ऊपर। यहाँ पर बंध टूटेगा जिसमें H plus और OH माइनस। H को किसके साथ में कनेक्ट करना है? ऑब्वियसली बात है N के साथ में, क्योंकि वो नेगेटिव है। और OH माइनस किसके साथ में कनेक्ट होगा? तो ये कनेक्ट हो जाएगा आपका कार्बन के साथ में। क्या बनेगा देखिए, R C double bond O, R C double bond O, और इसके साथ में कौन कनेक्ट होने वाला है? OH। तो ये आ गया OH प्लस NH2 के साथ में कौन कनेक्ट होने वाला है? H। क्या बन जाएगा? NH3। ओके, क्या बना? कार्बोक्सिलिक अम्ल, कार्बोक्सिलिक एसिड। ठीक है, तो ये तो हो गया एमाइड से क्या बनाना, कार्बोक्सिलिक अम्ल बनाना। डेफिनेशन पढ़िए, एल्केल नाइट्राइल, एल्केल नाइट्राइल का जल अपघटन अम्लीय या फिर क्षारीय माध्यम में, अम्लीय या फिर क्षारीय माध्यम में कराने पर पहले एमाइड बनता है, ये एमाइड बना, फिर वापस जल अपघटन करवाएंगे तो क्या बन जाएगा? अम्ल। तो वापस जल अपघटन करवाएंगे तो क्या बन जाएगा? अम्ल। अब हम समझते हैं एमाइड से, इसकी डेफिनेशन नहीं मैं लिख रहा हूँ तो इसको ऐसे समझ लीजिए आप लोग। एमाइड होता है, इस एमाइड का हम लोग जल अपघटन करवाएंगे, जल होगा, इसका अपघटन करेंगे अम्ल की उपस्थिति में, थोड़ा गर्म करेंगे तो एक तो आपका अम्ल बनेगा और साथ में बनेगा अमोनिया।
इसको आप डेफिनेशन भी बना सकते हो। एमाइड का जल अपघटन अम्लीय माध्यम में करवाएंगे तो अम्ल प्लस अमोनिया बनता है। क्या होता है एमाइड? एमाइड यही होता है। अब देखिए इसको मैं कैसे लिख रहा हूँ, R C double bond O N H two, इसमें है C double bond O N H two. R की जगह पर मैं लिख रहा हूँ कार्बन, आर का मतलब होता है कार्बन, तो ये है आपका एसिटेमाइड, ठीक है, इसका नाम हो जाएगा एसिटेमाइड। इसका सिंपल है, जल अपघटन करवाना है तो हम लेंगे H O H H two O, अम्ल गर्म किया इसको, आसान है बहुत, आपको पता है। यहाँ से बंध टूटेगा प्लस कार्बन, ये माइनस, यहाँ से बंध टूटेगा प्लस और माइनस, कौन कौन कहाँ जुड़ेगा आप लोगों को पहले से ही पता है। ये H होगा वो इसके साथ जुड़ेगा, OH होता है वो कार्बन के साथ में जुड़ेगा। दोस्तों एक बात और इम्पोर्टेंट ये है कि आप लोग ये जो एरो कर रहा हूँ ना उसको मत करना एग्जाम में, ठीक है। हाँ, हालांकि इसमें आप लोग इसको ऐसे लिख सकते हो, परंतु ये एरो मत करना और ये बाकी प्लस माइनस बंद तोड़ना ऐसा मत करना एग्जाम में, ठीक है, नहीं तो समझेगा ये क्या किया है। ये मैं इसलिए कर रहा हूँ ताकि आपको आसान लगे। तो देखिए C H three C double bond O, C H three C double bond O और इस कार्बन के साथ में ओ एच जुड़ने वाला है, तो ये बन गया आपका अम्ल प्लस एन एच टू के साथ में एच, तो क्या बन गया एन एच थ्री। इसका क्या नाम हो जाएगा, तो एसिटिक अम्ल या फिर एथेनोइक अम्ल, एथेनोइक अम्ल। एक दोस्तों हम एरोमेटिक लेते हैं इसकी जगह पर, तो आर है इसकी जगह पर मैं बेंजीन लेता हूँ, बाकी वही रहेगा। सी डबल बॉन्ड ओ तो वैसे ही है, C double bond O C O लिख दिया मैंने, एन एच टू है। इसका क्या नाम होगा, तो इसका नाम हो जाएगा बेंजेमाइड, बेंजेमाइड, तो बेंजेमाइड। इसका भी हम लोग जल अपघटन करवाएंगे, एच ओ एच अम्ल की उपस्थिति में गर्म करेंगे तो क्या होगा, देखिए कुछ नहीं करना आपको, एन एच टू एच को लेकर के चला जाएगा, बाकी बचा ओ एच कार्बन के साथ जुड़ जाएगा, तो बेंजीन के ऊपर आपका समूह आ जाएगा C double O H, C double O H, C O और O H, C double H plus N H two H N H three, क्या बना इसका नाम? बेंजोइक अम्ल। ठीक है, तो ये था एमाइड। दो एमाइड के लिए मैंने दो रिएक्शन लिखी है, एक एरोमेटिक एक एलिफेटिक। बाकी ये था नाइट्राइल से, तो नाइट्राइल से कार्बोक्सिलिक अम्ल और एमाइड से कार्बोक्सिलिक अम्ल। नेक्स्ट रिएक्शन देखते हैं, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। दोस्तों पांचवी रिएक्शन हो जाएगी एसिल हैलाइड और एनहाइड्राइड से। पहले हम समझेंगे एसिल हैलाइड से किस प्रकार से कार्बोक्सिलिक अम्ल बनाते हैं, फिर एनहाइड्राइड से समझेंगे। दोस्तों एसिल हैलाइड होता है, इसकी जगह पर मैं एग्जांपल लेता हूँ एसिल क्लोराइड का। एसिल हैलाइड का मतलब क्या होता है, कोई भी ले सकते हैं आप लोग, क्लोरीन, फ्लोरीन, ब्रोमीन वगैरह, तो ब्रोमाइड, क्लोराइड वगैरह आ जाएगा। एसिल का मतलब क्या होता है, तो R C double bond O, इसको बोलते हैं एसिल। फिर क्लोराइड का मतलब होता है सी एल, तो इसका नाम हो जाएगा एसिल क्लोराइड। एसिड मत करना, एसिल है। इसका हम करवाएंगे जल अपघटन। ये जल अपघटन होगा अम्ल की उपस्थिति में, तो फिर क्या होगा समझिए। दोस्तों जब अम-, अम्ल की उपस्थिति में होता है तो आराम से आपका जल अपघटन हो जाता है। मतलब ये जो सी एल होता है वो इस H के साथ में बाहर निकल जाएगा और बाकी OH होता है वो इस कार्बन से जुड़ जाएगा। तो क्या बनेगा, R C double bond O, और इस कार्बन से कौन जुड़ने वाला है, OH। तो ये तो बन गया आपका अम्ल, कार्बोक्सिलिक अम्ल, और HCl अलग। ठीक है, तो ये है कार्बोक्सिलिक एसिड। ये तो बात होगी अम्ल की उपस्थिति में, बट यदि दोस्तों हम क्षार की उपस्थिति में हो करवाएंगे एसिल क्लोराइड का जल अपघटन, तो फिर क्या होता है समझिए। इसमें थोड़ी दिक्कत आएगी। R C double bond O C L यही है, इसका बार बार नाम नहीं लिखूंगा मैं, एंड एच ओ एच क्षार मतलब ओ एच माइनस, इसके ऊपर से हम रिएक्शन करवाएंगे तो क्या दिक्कत आती है उसको समझिए ध्यान से। ये है आपका जल, यहाँ पर दोस्तों बंध टूटेगा तो ये बंध के इलेक्ट्रॉन सी एल ले लेगा, तो इस पर नेगेटिव, इस कार्बन के ऊपर पॉजिटिव। इसमें भी ऐसा ही हुआ था, पर मैंने आपको डायरेक्ट बता दिया। इसमें दोनों जगह से बंध टूटेंगे, मतलब इस बंध के इलेक्ट्रॉन भी आपका यहाँ पर ऑक्सीजन ले लेगा तो इस पर नेगेटिव चार्ज आएगा, और ये जो H होता है ये H इस OH के साथ में बाहर निकल जाता है एच टू बन करके। परंतु बात ध्यान रखने की ये है कि ये H होता है वो ज़बरदस्ती इस ऑक्सीजन को इलेक्ट्रॉन दे करके जाएगा, तो भाई साहब इस ऑक्सीजन के ऊपर दो माइनस आ जाएंगे। मैंने हालांकि लिखा नहीं है पर ऐसे समझिए आप लोग। एक तो ये आपका H प्लस बन के अलग हो गया, ये H होगा वो भी H प्लस बन करके इसके साथ अलग हो गया, ये H प्लस इस Cl के साथ में अलग हो जाएगा, आपको पहले से ही पता है, इसका तो कोई इलाज नहीं है, ठीक है। तो HCl अलग हो जाएगा, बाकी ये H होगा इस OH के साथ में H2 बन के बाहर निकल जाएगा। ये ऑक्सीजन दो माइनस मतलब उसके ऊपर दो ऋण आवेश लेकर के ये आएगा इस कार्बन के पास, तो ये ऑक्सीजन इस कार्बन के से जुड़ेगा और बीच में दोस्तों एक ऋणायन बनेगा, मतलब एक आयन बनेगा, R C double bond O C double bond O. इस कार्बन से ये ऑक्सीजन जुड़ने वाला है, तो ये ऑक्सीजन जुड़ने वाला है आपका। परंतु दोस्तों इसके ऊपर दो ऋणावेश है, तो एक ऋणावेश इस कार्बन से बैलेंस हो जाएगा, परंतु दो तो हुए नहीं, तो एक बचेगा, तो इसको बोलते हैं कार्बोक्सिलेट आयन। इसका नाम हो जाएगा कार्बोक्सिलेट आयन। फिर वापस से दोस्तों जल अपघटन करवाना पड़ेगा अम्ल की उपस्थिति में। तो अब करेंगे हम लोग अम्लीय जल अपघटन। तो अम्लीय जल अपघटन हो जाएगा H O H H plus की उपस्थिति में। क्या होगा देखिए ध्यान से, यहाँ से बॉन्ड टूटेगा, ये प्लस माइनस, इसमें ये H प्लस इस ऑक्सीजन के साथ में कनेक्ट होगा और साथ में ये जो आपका H प्लस होता है ये इस OH के साथ मिलकर के जल बना देगा। जैसे यहाँ पर ये इसके साथ भाग गया, ठीक है, वैसे ये बचा हुआ OH माइनस होगा वो इसके साथ अब भाग जाएगा। ये क्या बनेगा, R C double bond O, R C double bond O, O minus, इससे कौन जुड़ेगा, H प्लस, तो हो जाएगा OH। तो ये तो बन गया आपका कार्बोक्सिलिक एसिड, बाकी OH इस H के साथ बाहर निकलेगा H2 बन करके, तो ये मिल गया आपका कार्बोक्सिलिक अम्ल। तो भाई साहब जब हम लोग क्षार के ऊपर से रिएक्शन करवाएंगे ना तो बहुत बड़ी झंझट होती है, यहाँ पर बीच में आयन बनता है। परंतु अगर हम लोग केवल अम्ल की उपस्थिति में रिएक्शन करवाएंगे तो आराम से आपका मिल जाएगा कार्बोक्सिलिक एसिड। तो ये तो था एसिल क्लोराइड या एसिल हैलाइड की उपस्थिति, इसका जल अपघटन करवाएंगे तो हमको अम्ल तथा HCl मिलता है। तो इसका एसिल क्लोराइड का जल अपघटन किया तो अम्ल मिला हमको एक तो, और साथ में HCl मिला, ठीक है। अब हम समझते हैं एनहाइड्राइड से। तो आप लोग इतना स्क्रीनशॉट ले, मैं इतना मिटा रहा हूँ।
दोस्तों अब हम समझते हैं एनहाइड्राइड से। मैं एनहाइड्राइड का एग्जांपल लेता हूँ, C six H five C O O, same वही C six H five C O, इसको बोलते हैं बेंजोइक एनहाइड्राइड। दोस्तों इस बेंजोइक एनहाइड्राइड होता है, इसका हम जल अपघटन करवाएंगे। ओके, क्या होता है देखते जाइए आप लोग। पहले आपको इसको समझना होगा। देखिए C six H five C O, आप लोग यदि इसको यहाँ से तोड़ते हो तो C six H five C O अलग हो जाएगा, बाकी C six H five C double O अलग हो जाएगा। अब क्या करना है, जहाँ पर दो ऑक्सीजन है वहाँ पर आपको H को जोड़ना है, मतलब आपको H को इस ऑक्सीजन से जोड़ना है। बाकी जहाँ पर एक ऑक्सीजन है वहाँ पर आपको जोड़ना है OH, तो आपका OH यहाँ पर जुड़ेगा। ठीक है, क्या होगा देखते जाइए। C six H five C O, C six H five C O और इस सी ओ से मतलब O से कौन जुड़ने वाला है, यहाँ से इससे कौन जुड़ने वाला है, OH, तो OH जुड़ गया। क्या बन गया, बेंजोइक अम्ल। क्या बन गया, बेंजोइक अम्ल। दूसरा देखो C six H five C O, C six H five C O, O और H, O H, C six H five C double O H, C six H five C double O H, कितने बनेंगे संख्या में, दो। क्या बना, बेंजोइक अम्ल, अम्ल बना। अगर हम लोग समान लेते हैं एनहाइड्राइड तो हमको समान प्रकार के अम्ल मिलते हैं दो। लेकिन यदि हम लोग दोस्तों मिश्रित लेते हैं, मिश्रित मतलब अलग-अलग, ठीक है, अगर मिश्रित का लेंगे तो फिर हमको क्या मिलता है वो हम समझते हैं। देखिए ऊपर वाला पोर्शन वही लिखना है, C six H five C O O और नीचे आपको चेंज करना है सी ओ और सी एच थ्री वाली चीज़। इसको दोस्तों बोलते हैं बेंजोइक एथेनॉइक एनहाइड्राइड। इसका जल अपघटन करेंगे। अब तो कुछ नहीं करना आप लोगों को, मैंने आपको ट्रिक बताई है। बंद तोड़ दो कहीं से भी, मतलब यहाँ पर, तो यहाँ से बंद तोड़ दिया। जहाँ पर ऑक्सीजन अकेला है उसके साथ में आपको जोड़ना होगा OH। जहाँ पर डबल ऑक्सीजन है वहाँ पर आपको जोड़ना होगा H। क्या बना, C six H five C O O H, C six H five C O O H, benzoic अम्ल बना। C H three C double O H, C H three C double O H, ठीक है, C H three C double O H, C H three C double O H. ये भी कार्बोक्सिलिक अम्ल है, ये भी कार्बोक्सिलिक अम्ल है। फर्क क्या है? फर्क बस इतना है कि ये दोनों कार्बोक्सिलिक अम्ल भिन्न भिन्न है। इसका नाम होगा बेंजोइक अम्ल, इसका नाम हो जाएगा एसिटिक अम्ल। दोस्तों डेफिनेशन पढ़िए, नीचे वाले इसकी डेफिनेशन है। एसिड एनहाइड्राइड, एसिड एनहाइड्राइड, ये दोनों एनहाइड्राइड है। इसके जल अपघटन से अम्ल के दो अणु बनते हैं। तो यहाँ पर आपने अगर एसिड एनहाइड्राइड लिया, जिसकी जगह पर मैंने लिया है बेंजोइक एनहाइड्राइड, इसका आप लोग जल अपघटन करोगे तो आपको दो मिलेंगे अम्ल, ठीक है, इसके दो अणु मिलते हैं। लेकिन मिश्रित, ये है आपका मिश्रित एनहाइड्राइड। तो मिश्रित एनहाइड्राइड के जल अपघटन से दो भिन्न भिन्न प्रकार के अम्ल मिलते हैं। मिलते तो अम्ल ही हैं, परंतु दोनों कैसे मिलेंगे? भिन्न भिन्न। अब हम समझ लेते हैं एक लास्ट अभिक्रिया है एस्टर से, उसके बाद फिनिश हो जाएगा। स्क्रीनशॉट ले लीजिए दोस्तों, लास्ट रिएक्शन है, इसको पढ़ लीजिए। एस्टर से, एस्टर क्या होता है? तो एस्टर का फॉर्मूला होता है R C double O R dash, ये होता है एस्टर, ठीक है, इसका नाम क्या है? एस्टर। इस एस्टर का जल अपघटन करते हैं, जल अपघटन के लिए लिख लीजिए ओ एच। ये रिवर्सिबल रिएक्शन होती है और अम्ल की उपस्थिति में होती है। इसमें कुछ नहीं करना आप लोगों को, ओ आर डैश एच के साथ बाहर निकाल देना है ये वाला, बाकी बचा ओ एच होता है इस कार्बन से जोड़ देना है। थोड़ा सा आइडिया लगाओ आप लोग तो हो जाएगा। R C double bond O और ओ एच, तो R C double bond O और O H plus R dash O और H, R dash O H. क्या क्या बना देखो, क्या बना यहाँ पर दोस्तों। ये तो है आपका कार्बोक्सिलिक एसिड और ये है अल्कोहल। तो यहाँ पर दो चीज़ें बनी, अल्कोहल और कार्बोक्सिलिक अम्ल। हमारा काम की चीज़ है ये वाले। इसकी जगह पर एक एग्जाम्पल छोटा सा लिख देते हैं। आर की जगह पर है सी एच थ्री, बाकी सी डबल बॉन्ड ओ वैसा ही है, ओ वैसा ही है। आर डैश की जगह पर हम लिख लेते हैं C H two C H three, ठीक है, ये चीज़ है एस्टर। इसका हम लोग जल अपघटन करवाएंगे अम्ल की उपस्थिति में। क्या होगा, कुछ नहीं करना आप लोगों को, ऑक्सीजन साथ में ये वाला एच के साथ में बाहर निकाल देना है, बाकी बच्चा आपस में कनेक्ट कर दो।
C H three C double bond O, C H three C double bond O, और इस कार्बन से कौन जुड़ने वाला है, ओ एच, बाकी बचा है वो। तो ये बना आपका एसिटिक अम्ल, C H three C H two O और एच, तो C H three C H two O H, ये बना आपका एथेनॉल। क्या बना, एथेनॉल। तो ये बना आपका एसिटिक अम्ल, ये बना एथेनॉल। ओके दोस्तों, एक एरोमेटिक एग्जांपल ले लेते हैं। एरोमेटिक में क्या होगा देखिए, आर की जगह पर मैं बेंजीन ले रहा हूँ, ये बेंजीन है, बाकी सी डबल बॉन्ड ओ वैसा ही रखना है आपको, कुछ नहीं करना है इसमें। C double O C double O, और इस आर डैश की जगह पर मैं ले रहा हूँ सी टू एच फाइव, इसको बोलेंगे एथिल बेंजोएट। इसका जल अपघटन करेंगे, कच्छू नहीं करना आप लोगों को, मैंने बताया है इसमें वैसा ही करना है। यहाँ पर आपका एक ऑक्सीजन, कार्बन और H, इसको बाहर निकाल देना है, बाकी OH इससे जोड़ देना है। तो बेंजीन के ऊपर CO, बेंजीन होता है इसके ऊपर, ओ भाई साहब बेंजीन कैसा बना, गजब का बेंजीन बन रहा है भैया। <laughs> ठीक है, ऐसे बना देंगे आराम से। CO, CO से कौन जुड़ रहा है, OH, OH प्लस वह C two H five O H, ऊपर बना वही है C two H five O H, बस इसको हमने ऐसे लिख दिया। बेंजोइक अम्ल, एथेनॉल। दोस्तों ये हमने तीन रिएक्शन पढ़ी एस्टर से, ओके, एलिफेटिक और एरोमेटिक दोनों पढ़ ली, जिसमें हमने एथेनॉल प्लस कार्बोक्सिलिक अम्ल बनाया है। इसकी डेफिनेशन सिंपल है, एस्टरों के जल अपघटन से अम्ल तथा अल्कोहल मिलते हैं। तो ये थी रिएक्शन जिसमें हमने सारी रिएक्शन को कंप्लीट कर लिया है और जो निर्माण था कार्बोक्सिलिक एसिड का वो कंप्लीट हो चुका है। बाकी वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।